हर जगह हर एक इंसान के घर के खान पान के तरीके बिल्कुल अलग अलग होते हैं। तो आज ऐसा ही कुछ नया रेसिपी लेकर आए हैं हम अपने बिहार का, ये फेमस रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करेंगे। हमारे यहाँ बिहार में ठंड के समय में यानी कि पूस के महीने में ये चावल का पीठा बनता है, यानी कि पुसपीठा। हमारे यहाँ इसे पुसपीठा ही कहते हैं, लेकिन कई जगहों पे इसे चावल का पीठा भी कहते हैं। इसे बनाने के दो तरीके हैं, या तो आप इसे पानी में बना सकते हैं या फिर दूध में भी बना सकते हैं, और दोनों का टेस्ट अपने अपने जगह पे बहुत ही कमाल की होती है। तो अगर आपने आज से पहले चावल का ये पुसपीठा नहीं बनाया है तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, मैं आपको सारी चीज़ बारीकी से बताऊंगी। तो फिर आइए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है एक कढ़ाई। यहाँ मैं बड़ा कढ़ाई का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो कढ़ाई में अब हम डालेंगे दो जग के करीब पानी। तो यहाँ मैं पानी में बना रही हूँ, इसीलिए मैंने बड़े बर्तन का इस्तेमाल किया है। तो पूरा पूरी मैंने इसमें दो जग पानी डाल दिया है, देख सकते हैं आप। अब हम गैस को ऑन कर देते हैं और चलते हैं दूसरी ओर। यहाँ पे मैंने लिया है गड़ी यानी कि सूखा नारियल। वज़न में देखा जाए तो यहाँ मैं सौ ग्राम के करीब सूखे नारियल का इस्तेमाल कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने नारियल को काट कर इसे सिलबट्टे पे इस तरीके से कूच लिया है। बिहार का डिश है तो कहीं-कहीं मैं बिहार का भाषा भी इस्तेमाल करूँगी, जैसे मैंने अभी कहा कि इसे मैंने कूच लिया है। गड़ी को कूचने के बाद उसे मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने लिया है गुड़। वज़न में देखा जाए तो ये ढाई सौ ग्राम के करीब गुड़ है। अब मैंने यहाँ पे लिया है ग्रेटर। जिधर बड़े साइज़ का हॉल है उधर से हम गुड़ को ग्रेट कर लेंगे। गुड़ को ऐसे ग्रेट करके ही लें, इससे क्या होता है कि दोनों मिश्रण काफ़ी अच्छे से मिल जाते हैं। तो देख सकते हैं गुड़ को ग्रेट करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे नारियल, जिसे मैंने पीस कर रखा हुआ था। अब दोनों को हम मिला लेंगे। तो गुड़ को कद्दूकस करने से यही फ़ायदा होता है कि काफ़ी अच्छे से मिल जाते हैं। तो अब इसे हम साइड में रखते हैं। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक बर्तन। अब इसमें हम डालेंगे चावल का आटा। आटा वज़न में एक केजी के करीब है। अब इसमें हम डालेंगे गुनगुना पानी। यहाँ मैं हल्का गुनगुना पानी से इसे गूँथूँगी। तो एक गिलास पानी डाल लिया है, फिर से मैंने आधा गिलास के करीब पानी डाला है। अब अब हल्के हल्के हाथों से हम आटा को गूँथ लेंगे। तो धीरे धीरे जब भी पानी का ज़रूरत पड़े हम डालते जाएंगे और अच्छे से हम आटा को गूँथ लेंगे। तो ध्यान रहे इसे हमें ठंडा पानी में नहीं गूँथना है। तो देख सकते हैं रुई की तरह एकदम मुलायम चावल का आटा को मैंने गूँथ करके तैयार कर लिया है। देख सकते हैं एकदम रुई की तरह मुलायम हो चुकी है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। तो यहाँ हमारा आधा तैयारी हो चुका है। अब आइए इसे बनाते हैं। तो रोटी के लिए जितना छोटा हम लोई बनाते हैं उतना ही हम ले लेंगे।
ऐसा ज़रूरी नहीं है, आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक लोई के जितना आटा को ले लिया है, देख सकते हैं। अब हम अपनी हाथों की मदद से लोई को देख सकते हैं कुछ इस तरीके से बना लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे फिलिंग जिसे हमने तैयार करके रखा था। तो एक लोई में मैंने दो चम्मच के करीब फिलिंग को डाला है। अब आप ध्यान से देखिएगा, अपने हाथों की मदद से इसे हम हल्के हल्के हाथों से दबाते हुए इसे पैक कर देंगे। पैक करके इसे हम घुमाते हुए गोल शेप में बना लेंगे। तो देख सकते हैं कितना सुंदर कमाल का ये हमारा लोई बन के तैयार हो चुका है। अब इसे हम थोड़ा चपटा कर देते हैं कुछ इस तरीके से। तो इसी तरीके से हम सारे लोई को बना के तैयार कर लेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाता है दोस्तों, इसीलिए मैंने एक आपको बनाकर दिखा दिया। उसके बाद मैं झटपट से सारे फिलिंग को बना के तैयार कर ली हूँ। अब चलते हैं गैस की ओर। तो गैस में मैंने पानी जो चढ़ा के रखा था, पानी काफ़ी अच्छे से गर्म है। आपको ध्यान देना है कि पानी जो है उबलता रहे, काफ़ी अच्छे से गर्म रहे। तो बस हम एक एक करके सारे पीठा को इसमें डालते जाएँगे। पानी बिल्कुल ठंडा नहीं रहना चाहिए दोस्तों, उबलते हुए पानी में डालिएगा, उससे काफ़ी अच्छा बनता है ये हमारा चावल का पुसपीठा। तो देख सकते हैं दोस्तों, एक एक करके मैंने सारे पीठे को डाल दिया है पानी के अंदर। इसी के लिए मैंने बड़े बर्तन का इस्तेमाल किया था ताकि एक ही बार में मैं बना लूँ। अब इसे हम ढक देंगे 20 से 25 मिनट के लिए। 20 से 25 मिनट हो चुके हैं, अब इसे हम एक बार चेक कर लेते हैं। इसे हल्के हल्के हाथों से हम ऊपर नीचे करेंगे। तो देख सकते हैं सारे पीठे काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं। तो एक चीज़ का ध्यान देते हुए इसे हमें पकाना है कि जब तक इसे हम पकाएं गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रहना चाहिए, लो ना करें। हाई फ्लेम पे ही इसे पकाएं, उससे क्या है कि काफ़ी जल्दी और काफ़ी अच्छे से पीठा जो है बन जाता है। तो देख सकते हैं एक भी पीठा जो है वो खुला नहीं है, सभी काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं। टोटल हमें इसे बनाने में 25 से 30 मिनट का टाइम लगा हुआ है। तो चलिए इसे फटाफट से अब हम बाहर निकाल लेते हैं। तो इसे हम थोड़ा-थोड़ा करते हुए सारे पीसेस को हम बाहर निकाल लेंगे। तो अगर आप इसे दूध में बनाना चाहते हैं तो पानी की जगह पे आप दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूध में पकाने से इसे क्या होता है कि इस तरीके से बाहर निकालने का ज़रूरत नहीं पड़ता है, आप दूध के साथ ही इसे खा सकते हैं। लेकिन दोनों ही तरीके से काफ़ी अच्छा बनता है। तो देख सकते हैं सारे पीठे को मैंने बाहर निकाल लिया है। अब मैं आपको इसे दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट एकदम मुलायम बन के तैयार हुआ है ये हमारा चावल का पीठा। तो चलिए दोस्तों मैं इसे आपको कटिंग करके दिखाती हूँ। इसके अंदर जो हमने फिलिंग भरा हुआ था <clears throat> उसे मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे हम एक चाकू लेंगे और इसे हम बीच से कुछ इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। तो अभी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है तो काफ़ी अच्छे से कट जाएंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों इसके अंदर जो हमने फिलिंग भरा था इसे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है पीठे में और काफ़ी कमाल का लग रहा है ये हमारा चावल का पीठा। गुड़ और गड़ी की जगह आप इसमें मावा भी डाल सकते हैं। तो है ना दोस्तों, बहुत ही कमाल की रेसिपी। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा। तो फिर से मिलते हैं दोस्तों अगले नए।